नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मंगल जो कि वृश्चिक राशि में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 17 जनवरी के बाद यह जो मंगल है, यह Mangal Dhanu Rashi में भ्रमण करेगा और धनु राशि में करीबन 27 फरवरी तक उसका भ्रमण देखा जाएगा। तो इसके जो परिणाम है मंगल के, वो हर एक राशि पर, मतलब मेष राशि से मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशियों पर यह जो मंगल का भ्रमण है वो किस प्रकार से असर करने वाला है, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज़्यादा कंपित होने वाला है और ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि जान लेना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी, उसी के संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। मंगल के बारे में अगर देखा जाए तो ये अकेला ऐसा ग्रह है जो कि कोई किसी भी राशि में या फिर स्थान में अगर भ्रमण करता है तो उसके जो मिलने वाले परिणाम होते हैं वो मिलते ही है। देखिए मंगल, जैसे कि हम शनि के बारे में या फिर राहु केतु के बारे में क्या कहते हैं कि उसका जो भ्रमण होता है वो हमें फील करा के जाता है, वो हमें कुछ बातें समझा के जाता है या फिर उसके संदर्भ में उसके जो परिणाम है, उसके जो अनुभव है, हम वो अनुभव करते हैं। लेकिन मंगल का जो भ्रमण होता है वह भी हम अनुभव करते हैं। हालाँकि जो मंगल का भ्रमण होता है ये एक से सवा महीने तक का होता है, लेकिन उसके जो परिणाम है वो मिलते ज़रूर है। तो इसी के संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम कर, शुरुआत करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि के बारे में अगर देखा जाए तो मेष राशि का स्वामी भी मंगल है, यह आपके लग्नेश, यह आपका लग्नेश भी है और अष्टमेश भी है, जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। देखिए जिस भाव में यह भ्रमण करेगा उस भाव का स्वामी भी आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, जिसकी वजह से यह जो मंगल का भ्रमण है वह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। पिछले करीबन एक डेढ़ महीने से आपने देखा होगा कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो इतना नहीं बन रहा है, बन रहा था, या फिर आपके जो काम थे वो भी नहीं हो रहे थे, स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ी तकलीफ हो रही थी। लेकिन अब जैसे ये मंगल आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। देखिए यहाँ पर दो तीन बातें जान लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके सेहत के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम आ ही जाएँगे, लेकिन जो कॉन्फिडेंस जो कि आपके राशि की मास्टर की है वो आपको मिलता हुआ नजर आएगा और जो भी आप डिसीजन लोगे वो सही साबित होते हुए नजर आएँगे। आपकी जो राशि है वो डिसीजन लेने में आगे पीछे नहीं देखती, डिसीजन वो जल्दी जल्दी से ले लेती है, बस वही बात है। लेकिन वो अब, अब क्या होगा कि जो डिसीजन आप लोगे वो सही साबित होते, होते हुए नजर आएँगे। अगर आपके मन में कोई बड़ा काम करने की कोई सोच है या फिर किसी भी क्षेत्र में, मतलब अगर आप, आपका कोई भी क्षेत्र है, अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हो या उसमें कुछ बढ़ाना चाहते हो, फैलाना चाहते हो या फिर कुछ नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, जो भी आपके मन में प्लान है वो अगर आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हो तो ये जैसे मंगल आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा तो उससे रिलेटेड कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी आपको आना शुरू हो जाएँगे।
और उस पर अगर आप इम्प्लीमेंट करते हो तो आपको आगे जाके उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिल सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि आपके मन की स्थिति ही उस प्रकार से हो जाएगी, जो पॉजिटिवनेस है वो आप में काफ़ी देखा जाएगा। तो अगर उसके ऊपर आप अमल करते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। ये जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होने वाला है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपका जो अष्टमेश गुरु है वो आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है। देखिए यहाँ पर जो मंगल है, यह मंगल आपके राशि का सप्तमेश भी है और व्ययेश भी है, अशुभ फलदायी ग्रह है और वो अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है। तो दो तीन बातें हैं ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। अब ये जो मंगल है, मंगल चतुर्थ दृष्टि से आपके लाभ भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से आपके द्वितीय भाव को देख रहा है और अष्टम दृष्टि से आपके तृतीय भाव को भी देख रहा है। तो पैसे की स्पेंडिंग वगैरह भी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। जैसे मैंने कहा कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ तो आपकी ज़्यादा नहीं जमेगी, लेकिन या फिर उनके स्वास्थ्य के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम आ सकते हैं, लेकिन आपकी स्पेंडिंग वगैरह ज़्यादा हो सकती है। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दे, ध्यान दीजिए। और खुद के बारे में भी अगर आप, आपको भी अगर किसी की, किसी व्याधि के बारे, व्याधि के बारे में आप ग्रसित हो तो उसके संदर्भ में भी आपको कुछ लक्षण दिखाई दे सकते हैं। तो जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए थोड़ा अशुभ फलदायी साबित हो सकता है, लेकिन इसके बारे में ज़्यादा कुछ आप सोचिए नहीं, क्योंकि आपके लिए जो मंगल का भ्रमण है वो एक से सवा महीने तक का होगा। उसमें से सबसे महत्वपूर्ण बात सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए और आपके जो रिलेशनशिप का मामला है वो भी गड़बड़ा जा सकता है, बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हालांकि आपकी जो राशि है वो काफ़ी कूल एंड कलेक्ट होती है, थोड़ा सा उसके संदर्भ में चौकन्ना रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सप्तमेश जो है आपका भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, जो कि आप ही के राशि को भी देख रहा है। अब ये जो मंगल है, ये मंगल आपका षष्ठेश भी है और लाभेश भी है। यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखिए। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। ध्यान रखिए, ये बात जान लेना ज़्यादा आवश्यक हो। छोटी छोटी बातें होंगी जिसकी वजह से आप दोनों में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और वो थोड़े बढ़ भी सकते हैं, तो खुद पर थोड़ा सा संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। अब ये जो मंगल है, ये मंगल चतुर्थ दृष्टि से आपके दशम भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से आप ही के भाव को देख रहा है, अष्टम दृष्टि से आपके द्वितीय भाव को देख रहा है। तो जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर की जो परिस्थितियाँ हैं वो भी नॉर्मल नहीं रहेगी। वहाँ पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। लेकिन आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात, जो गुरु है उसकी दृष्टि आप ही के राशि पर है। इस वजह से जो भी प्रॉब्लम है वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रेच नहीं होंगे, बहुत ज़्यादा वो तने नहीं जाएंगे। लेकिन फिर भी ये जो बात है अगर वो आप जहन में रखते हो कि जो भी आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो थोड़ा सा नरमाई से आपको पेश आना होगा, क्योंकि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आपके ऊपर हावी भी हो सकते हैं। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपका जो षष्ठेश है वह आपके अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है। उसी प्रकार यह जो यह जो मंगल है यह आपका पंचमेश भी है और आपका दशमेश भी है। आपके लिए जो मंगल का भ्रमण है वो अशुभ फलदायी हो सकता है। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। सेहत के बारे में स्ट्रेस या टेंशन आपको आ सकते हैं। उसी प्रकार दो तीन बातें उसके ऊपर ध्यान दीजिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपकी जो रिलेशनशिप है थोड़े खतरे में भी आ सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर की जो परिस्थितियाँ हैं वो भी जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं होंगी। तो इस वजह से ये जो मंगल का भ्रमण है, भ्रमण है वो आपके लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर सकता है। उसी प्रकार ये जो मंगल है चतुर्थ चतुर्थ दृष्टि से आपके भाग्य भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से आपके व्यय भाव को देख रहा है और अष्टम दृष्टि से आप ही के राशि को देख रहा है। तो अगर आपने इसके पहले कहीं लोन लिया है तो उसके बारे में डिफ़ॉल्ट वगैरह हो सकते हैं, लोन न चुकाने के कारण उसके संदर्भ में कुछ प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो ध्यान रखिए, थोड़ा सा सोच समझकर आगे बढ़ना होगा और पहले सबसे महत्वपूर्ण बात जो स्ट्रेस लेवल है उससे बचना होगा और सेहत के बारे में भी ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इस मतलब ये जो भ्रमण है, मंगल का जो भ्रमण है वो करीबन 27 फरवरी तक, मतलब 17 जनवरी से 27 फरवरी तक वो आप ही के षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। तो यह जो कालावधि है इसमें जो बातें मैंने कही उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, सेहत के बारे में भी और आपका जो कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में भी। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा, सिंह राशि के पंचम भाव में मंगल का भ्रमण है और जो पंचमेश है वो आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है। अब ये जो मंगल है वो आपका चतुर्थेश भी है और भाग्येश भी है, जो कि आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है। यह जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। जो मंगल का भ्रमण है वो करीबन 17 तारीख से लेकर 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप, आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। अगर किसी काम के बारे में आपके मन में कोई क्वेश्चन मार्क है, कोई संदेह है, जो काम आपका होगा भी नहीं, तो आप रिस्क ले सकते हो और वो रिस्क जो है आपकी पूरी तरह से सक्सेस होती हुए भी नजर आएंगी। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप कर सकते हो। उसी प्रकार फेमस होना या फिर लोगों के सामने आना, इस प्रकार की कुछ अच्छी बातें भी, शुभ फलदायी बातें भी आपके लिए हो सकते हैं। घर के जो लोग होंगे उनके साथ भी आपकी हारमोनी वो का बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। कुल मिला के देखा जाए तो सिंह राशि के लिए ये जो मंगल का भ्रमण है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी होगा और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और यहाँ पर जो आपका जो और आपका जो चतुर्थ है वो षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है। जो मंगल है यह मंगल आपका तृतीयेश भी है और आपका अष्टमेश भी है। आपके राशि के लिए ये अशुभ ग्रह है और आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है। यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखिए। पहली सबसे महत्वपूर्ण बात आपकी सेहत और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपको किसी भी प्रकार के डिसीजन लेने हैं तो ये जो मंगल का भ्रमण जो चल रहा है उसके संदर्भ में नहीं लेना। ये जो मंगल का भ्रमण है वो करीबन सत्रह जनवरी से लेकर सत्ताईस फरवरी तक आप ही के राष्ट्र आप ही के चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो ध्यान रखिए, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण डिसीजन नहीं लेना। ट्रैवलिंग में भी छोटी मोटी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। सेहत के बारे में हालांकि आपकी जो राशि है वो सेहत के बारे में किसी न किसी व्याधि से ग्रसित थोड़ा बहुत रहती ही है। तो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात सेहत के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान रखना और सबसे इंपॉर्टेंट बात, घर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी प्रॉब्लम आ सकती है और वो प्रॉब्लम बढ़ भी सकती है। इसके पहले अगर घर के जो लोग हैं उनके साथ किन्हीं बातों को लेकर प्रॉब्लम हुई थी तो इन दिनों में, मतलब ये जो कालावधि चलेगा मंगल का आपके चतुर्थ भाव में, इसमें वो बातें काफ़ी एग्रीवेट हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी सकती है। तो ध्यान में रखिए, ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का, तुला राशि के तृतीय भाव में मंगल का भ्रमण है और आप ही आप ये जो मंगल है ये आपका सप्तमेश भी है, द्वितीयेश भी है, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और आपका जो तृतीयेश है वो पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है। तो ये जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। पहले सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके मन में जो भी आपके मन में जो भी डिसीजन है, आपके मन में जो भी काम करना है, आपके मन में किसी भी प्रकार के आइडियाज़ है जो कि इम्प्लीमेंट करने हैं आपको इस कालावधि में आप कर सकते हो और आपको ग्रहों का पूरी तरह से लाभ मिलेगा, पूरी तरह से साथ मिलेगा, जिस वजह से आप जो भी काम इम्प्लीमेंट करना चाहते हो, जो भी आइडियाज़ इम्प्लीमेंट करना चाहते हो वो इम्प्लीमेंट भी हो जाएंगे और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। किसी वजह से कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। थोड़ा सा आप आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो सकते हो और उसी के चलते थोड़ा सा जो खर्चे वगैरह है वो आपके हो सकते हैं। आप हालांकि आपकी जो राशि है वो खर्चे के ऊपर ज़्यादा नहीं देखती, लेकिन जो भी महत्वपूर्ण काम है आप इस कालावधि में कर सकते हो और वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक का जो समय है इसमें ये जो मंगल है ये मंगल आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा, जो कि आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपका जो द्वितीय है वो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है। और यह जो मंगल है यह मंगल आपके राशि का स्वामी भी है और आपका षष्ठेश भी है, जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है। तो यहाँ पर और इसका जो कालावधि है, मतलब ये जो मंगल का जो कालावधि है, जो भ्रमण कालावधि, वह करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक का होगा। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात आपकी जो स्पेंडिंग है उसके ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। आपकी स्पेंडिंग काफ़ी हो सकती है। अब ये जो स्पेंडिंग है वो आपके लिए जैसे कि आप सोच रहे हो उस प्रकार से हो सकती है, मतलब जो भी महत्वपूर्ण काम है उसके लिए भी हो सकती है और जो महत्वपूर्ण काम नहीं है उसके लिए भी हो सकती है। अनवांटेड स्पेंडिंग जिसे हम कहते हैं वो होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, मतलब अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उसके संदर्भ में कुछ इन्वेस्टमेंट करें करना या फिर उसके बारे में कुछ नई बातें करना, उसके संदर्भ में भी ये इन्वेस्टमेंट हो सकती है या फिर ये जो खर्चे हैं वो होने की संभावना ज़्यादा नज़र आ रही है। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए कि आपके राशि का जो सप्तमेश है शुक्र, वो वक्री अवस्था में चल रहा है। तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है या फिर उनके सेहत के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम आ सकते हैं। बस ये इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। सबसे महत्वपूर्ण बात, आपकी जो स्पेंडिंग है उसके ऊपर थोड़ा सा रोक लगना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे धनु राशि के बारे में। धनु राशि में ही चंद ये जो मंगल इसका भ्रमण होने जा रहा है, उसका जो कालावधि है वो करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक का होगा। अब ये जो मंगल है ये आपका पंचमेश भी है, व्ययेश भी है और आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है और आप ही के राशि का जो स्वामी है वो आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है। देखिए जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होने वाला है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो बहुत ही इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इसके पहले आपने करीबन सवा डेढ़ महीने में देखा होगा कि बातें जैसे आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं हो रही थी, बहुत डिप्रेशन आ रहा था और जो आपके राशि का जो की नोट है एनर्जी लेवल लो, वो आप में नहीं आ रही थी। लेकिन जैसे ही ये मंगल आपके राशि में भ्रमण करेगा तो एनर्जी लेवल आप में काफ़ी ज़्यादा देखी जाएगी। और अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है, जिसकी वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो ज़रूर शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कीजिए, सोच समझ कर कीजिए ले, और उसके जो फायदे हैं वो भी आपको काफ़ी अच्छे तरीके से मिलते हुए नजर आएंगे और कॉन्फिडेंस, एक्टिवनेस बहुत अच्छा देखा जाएगा। अगर आपको कोई भी काम करना है जिसके बारे में पिछले कई महीनों से अगर आप सोच रहे थे तो वो काम आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। काफ़ी ज़्यादा बिजी होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का, व्यय भाव में मंगल का भ्रमण है और दिनांक 17 तारीख से लेकर मतलब 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक का जो समय है इसमें यह जो मंगल है ये मंगल आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और आपका जो व्यय गुरु है वह आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है। यहाँ पर देखिए आपकी जो राशि है वो साढ़े साती में चल रही है और ये जो मंगल है ये मंगल आपके राशि का चतुर्थेश भी है, लाभेश भी है। आपके लिए जो मंगल है वो काफ़ी ज़्यादा अशुभ फलदायी साबित हो सकता है, खास करके पैसे के मामले में। चाहे जितना भी आप मेहनत कर लो, किसी प्रकार से आपको उसके जो लाभ है वह नहीं मिलेंगे। अपॉर्चुनिटी बिल्कुल ही ड्राई अप हो जाएगी, मतलब किसी प्रकार की अपॉर्चुनिटी भी आपको नहीं मिलेगी। स्ट्रेस लेवल भी आपका बढ़ेगा। पिछले कई दिनों से आपके साढ़े साती भी चल रहे, तो ये जो सभी बातें हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकती है। तो ध्यान रखिए, हालांकि जो समय है वो 27 फरवरी तक चलेगा, लेकिन जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि जो मंगल है वो जिस स्थान से गुजरता है उससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वगैरह दे देता है। अगर वो शुभ है तो शुभ देगा, अगर अशुभ है तो काफ़ी अशुभ भी देता है, क्योंकि जो मंगल है वो अशुभ गुणों से ही कहा जाता है। उसके जो परिणाम है वो आपको काफ़ी जल्दी मिल जाते हैं बाकी जो ग्रह है उनसे अगर तुलना करो तो। तो यहाँ पर मैं ये बात कहना चाहूँगा कि ये जो मंगल का भ्रमण है, ये मंगल का भ्रमण आपके लिए स्टैटिस्टिकली या फिर पैसे के मामले में फाइनेंशियली आपको काफ़ी ज़्यादा अशुभ फलदायी हो सकता है। तो इस कालावधि में किसी भी प्रकार के बड़े ट्रेड नहीं करना, बड़े डिसीजन नहीं लेना, बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करना, रिस्क तो बिल्कुल भी नहीं लेना, ये बात जान लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। उस पर आपके घर के जो लोग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो ध्यान रखिए ये बात आपको जान लेनी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगी। अगर आपको कोई भी खर्चा करना है, काफ़ी बड़ा है, छोटा है, जो भी है, अगर हो सके तो करीबन मार्च में करना, क्योंकि 27 फरवरी मतलब फरवरी का तो वो एंडिंग ही हो जाता है, तो मार्च में आप कर सकते हो, वो करीबन थोड़ा बहुत तो अच्छा होगा। लेकिन इस कालावधि में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण डिसीजन पैसे के मामले में बिल्कुल भी नहीं लेना। प्रत्यक्ष लाभ जिसे हम कहते हैं ना, उसके बारे में भी आपको प्रॉब्लम आएंगे। मतलब आपने काम किया है या फिर आप काम करने के लिए तैयार भी हो, लेकिन सामने से आपको अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी और जो आपके पैसे पेंडिंग में है कहीं पर, तो वो भी मिलने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। इसकी वजह से आपका फ्रस्ट्रेशन काफ़ी बढ़ सकता है। हालांकि आपकी जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा उसमें हार्ड वर्किंग है और पेशेंस ज़्यादा दिखाई देती है, लेकिन यह जो कालावधि आपके लिए बहुत ज़्यादा टेस्टिंग होगा। तो ध्यान रखिए, खुद पर थोड़ा सा संयम रखिए और कॉन्फिडेंस बनाए रखिए।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, मंगल का भ्रमण है और आपका जो लाभेश है वो आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है। अब ये जो भ्रमण है, यह भ्रमण करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक दिखाई देगा। अब ये जो मंगल है, ये मंगल आपका तृतीयेश भी है, उसी प्रकार आपका दशमेश भी है। तो यहाँ पर ये जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होने वाला है। आप में बहुत अच्छा उत्साह दिखाई देगा और जो भी महत्वपूर्ण काम है, जो भी काम आपको करने हैं, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड है, किसी को कोई प्रॉमिसेस करने हैं, कमिटमेंट करना है या फिर कई कोई आइडिया या फिर प्लान्स आपको इम्प्लीमेंट करने हैं, तो ये जो कालावधि है आपके लिए परफेक्ट है। आप उसमें डिसीजन ले सकते हो और वो डिसीजन पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। काफ़ी ज़्यादा बिजी हो जाओगे और जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, जो एनर्जी लेवल है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आप खुद से इनिशिएटिव लोगे और जो भी पेंडिंग काम है वो पूरे करोगे। आपको आपके काम का एप्रिसिएशन भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा और जिसे हम पॉजिटिव माइंड जिसे हम कहते हैं, तो पॉजिटिव लुकआउट होगा आपका। तो ये बात है मंगल की। और ये जो मंगल का भ्रमण करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, वो आपके लिए काफ़ी शुभ फलदायी होगा। हालांकि आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। और ये जो मंगल है, ये मंगल सप्तम दृष्टि से आपके पंचम भाव को देख रहा है। तो यहाँ पर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, क्योंकि आपका जो पंचमेश बुध है वो भी वक्री अवस्था में चल रहा है। तो ध्यान रखिए, अगर ऐसी कोई बात होती है तो थोड़ा सा सोच समझकर आपको काम लेना होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मीन राशि के बारे में। मीन राशि के दशम भाव में मंगल का भ्रमण है और वहां पर वो करीबन 17 फरवरी से लेकर 17 जनवरी से लेकर 17 फरवरी तक, 27 फरवरी तक देखा जाएगा। तो यहाँ पर जो मंगल है वो वैसे देखा जाए तो आपके लिए शुभ फलदायी है, क्योंकि यह मंगल आपका भाग्येश भी है, उसी प्रकार आपके राशि का द्वितीयेश भी है जो कि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है, और आपका जो दशमेश है वो आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें हैं जान लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपको लग सकता है कि आपके द्वारा बहुत ज़्यादा काम लिया जा रहा है या फिर आपके साथ अच्छा नहीं हो रहा है, ऐसी बातें हो सकती है, ऐसा समझ हो सकता है। लेकिन ध्यान रखिए, जैसे कि गुरु आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है जो कि आप ही के राशि का स्वामी है, तो वो आपको अपॉर्चुनिटी ज़्यादा नहीं देगा। इस प्रकार के स्ट्रेस या टेंशन आते रहेंगे, लेकिन आप ज़्यादा उसके बारे में सोचना नहीं, क्योंकि ये जो बातें हैं वो एक सवा महीने तक रहेगी, मतलब सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी तक, फरवरी के बाद जैसे ही मंगल आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा तो इसमें काफ़ी ज़्यादा कटौती देखी जाएगी आपका जो स्ट्रेस है उसके बारे में। सबसे महत्वपूर्ण बात, मतलब 17 जनवरी से लेकर करीबन 27 फरवरी तक का जो समय जिसमें ये जो मंगल आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में किसी भी प्रकार के बड़े इन्वेस्टमेंट नहीं करना, रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। तो ये बात जान लेना ज़्यादा आवश्यक होगा क्या, क्योंकि आपकी जो राशि है काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। अगर सामने वाला व्यक्ति किसी अलग ही तरीके से आपके साथ पेश आता है तो जल्दी आप डीमोरलाइज हो जाते हो, तो वैसे बिल्कुल भी नहीं होना। आपको लग सकता है कि जो भी आपकी एग्जिस्टिंग जॉब है उसे छोड़ देना चाहिए, कोई नई जॉब करनी चाहिए, या फिर अगर आपका कोई कार्य क्षेत्र है, मतलब अगर आपका कोई बिजनेस है तो वो चेंज करना चाहिए या फिर उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। इस प्रकार के डिसीजन इस कालावधि में बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था मंगल का जो भ्रमण है करीबन करीबन 17 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक जो धनु राशि में हो रहा है, उसका जो भ्रमण मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जो सभी 12 राशि है उस पर किस प्रकार से असर करेगा, इसके संदर्भ में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।